हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 9.3 का क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। In figure diagonal AC and BD of quadrilateral ABCD intersect at O. उसने क्या कहा है, ABCD क्या है, क्वाड्रिलेटरल है जिसके अंदर AC diagonal और BD diagonal हमारे O point पे इंटरसेक्ट करते हैं, such that OB equal to OD। तो यहाँ पे उसने OB और OD को इक्वल भी बता दिया, ये दोनों क्या है, equal. If AB equal to CD, अगर AB side CD के इक्वल हो, then show that area of DOC, DOC equal है हमारा OAB के। ये चीज हमने प्रूव करनी है फर्स्ट पार्ट में। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हमें गिवन क्या है। ABCD is quadrilateral, यहां पे लिख दिया हमने। और गिवन इक्वल क्या क्या गिवन है, OB equal to OD given है and AB equal to CD given है, लिख दिया। टू प्रूव के अंदर आ जाओ। अब area of DOC equal prove करना है एरिया ऑफ AOB के, ये चीज हमने प्रूव करनी है। तो यहां पे मैं डायरेक्टली तो इसको इक्वल प्रूव कर नहीं सकता क्योंकि मेरे पास डाटा जो है, जो भी डाटा गिवन है वो इतना सफिशिएंट नहीं है कि मैं इन दोनों को कॉन्ग्रेंट प्रूव कर सकूं या फिर मतलब कुछ भी इक्वल प्रूव कर सकूं। तो इतना डाटा तो नहीं है मेरे पास जो भी हमारा गिवन है। तो मुझे यहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी छोटी सी। क्या कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी, एक मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेता हूं डी पॉइंट से, ये मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया ये डीएम, और सिमिलरली बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेता हूं BN AC के ऊपर। अब मैं कुछ कर सकता हूं यहां पे, तो यहां पे देखेंगे कंस्ट्रक्शन की है मैंने, कंस्ट्रक्शन के अंदर क्या लिखेंगे, draw perpendicular DM and BN on AC. DM और BN मैंने AC पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिए। अब देखो यहां पे मुझे ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करने पड़े तो यहां से मैं एरिया इक्वल प्रूव कर सकता हूं। अगर मैं इस Triangle का ध्यान से देखो, सबसे पहले यहां पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किए हैं, यहां पे इस Triangle का और इस Triangle का, इन दोनों को कॉन्ग्रेंट प्रूव कर लूंगा, इस Triangle और इस Triangle को कॉन्ग्रेंट प्रूव कर लूंगा, तो इन दोनों के इसका इसका एरिया इक्वल हो जाएगा, इसका इसका एरिया इक्वल हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर लूंगा, इन दोनों को ऐड कर दूंगा, हो जाएगा क्लियर। तो जब देखेंगे सबसे पहले हम Triangle लेके चलेंगे DMO और BNO। तो यहाँ पे देखो in triangle D M O and triangle B N O. ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल यूज कर ली मैंने। इनके अंदर देखो एंगल एम और एंगल एन क्या है, 90 डिग्री, तो यहाँ पे लिखेंगे angle M equal to angle N 90 degree. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हमारा जो है OD equal to OB, OD equal to OB given है, तो यहाँ पे लिख देंगे OB is equal to क्या है, OD given. ये भी क्लियर हो गया है। एंगल O जो है इस एंगल O के इक्वल होगा, तो मतलब DOM, angle DOM is equal to किसके होगा, BON के, एंगल BON के। क्यों होगा, दोनों के दोनों क्या है हमारे vertically opposite angle, vertically opposite angle. तो दो एंगल और एक साइड इक्वल होगी तो दोनों ट्रायंगल क्या होगी, ये कॉन्ग्रेंट। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, सो Triangle DMO congruent है Triangle BNO के। अब ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट होगी, कॉन्ग्रेंट का मतलब क्या होती है, बिल्कुल एक जैसी, तो इसका एरिया और इसका एरिया भी क्या हो जाएगा, इक्वल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, area of triangle DMO equal to किसके होगा, area of triangle BNO के। इक्वेशन नंबर फर्स्ट, रीजन भी लिख देंगे by CPCT, congruent part of congruent triangle से। समझ में आ गई बात। अब देखो इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल को लेके चल पड़ूंगा मैं, इनको भी अगर मैंने कॉन्ग्रेंट और एरिया इक्वल प्रूव कर दिया तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर दूंगा, प्रूव हो जाएगा। तो अब बात करेंगे in triangle DMC and triangle BNA के अंदर। सबसे पहले एंगल M इसमें भी बनेगा, एंगल M इक्वल टू क्या हो जाएगा, एंगल N 90 डिग्री है, कोई दिक्कत नहीं है। DM is equal to जो DM है हमारा वो किसके इक्वल है, BN के। DM is equal to BN क्यों है, अभी इस ट्रायंगल को इस ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट प्रूव किया था तो सीपीसीटी से दोनों क्या हो गए हमारे, इक्वल हो गए। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, प्रूव्ड, कोई दिक्कत नहीं है। और जो ए बी साइड है सी डी के इक्वल गिवन है हमें, गिवन ही है ये तो, तो ए बी इक्वल टू क्या है हमारी सी डी, ये गिवन। अब देखो एक एंगल दो साइड इक्वल होगी तो ये दोनों ट्रायंगल्स क्या होगी, कॉन्ग्रेंट। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे हम, सो Triangle DMC congruent हो गई Triangle BNA के। तो area of triangle DMC equal आ जाएगा हमारा किसके हो जाएगा, area of triangle BNA के।
यहाँ पे जो ये कॉन्ग्रेंट प्रूव करते हैं साथ में लिख भी दिया करो, दो एंगल इक्वल थे तो एंगल एंगल साइड से ही था, और ये हमारा क्या हुआ है, किससे हुए हैं, दो साइड हैं तो साइड साइड एंगल से, तो दोनों का एरिया इक्वल आ गया, ये इक्वेशन नंबर टू। अब ऐड कर देंगे इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को, हो गया proof. Add first and second. First के अंदर देखो क्या है, area of triangle D M O plus में क्या आ जाएगा, area of triangle D M C is equal to, right hand side में क्या है, area of triangle B N O plus में Triangle बी एन ए, यहाँ पे ए आ जाएगा। अब देखो डी एम ओ प्लस में D M C, D M O plus में डी एम सी, ये पूरी Triangle बन गई ना हमारी, कौन सी Triangle बन गई, डी ओ सी। तो यहाँ पे आ गया area of D O C equal to B N O plus में B N A, B N O plus में बी एन ए, ये Triangle और ये Triangle ऐड होके क्या बन जाएगी हमारी ए ओ बी, तो एरिया ऑफ ए ओ बी। यही चीज हमने प्रूव करनी थी, हैंस प्रूव्ड। समझ में आ गया आपको? इसीलिए मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किए थे कि इन, इस Triangle को इसके कॉन्ग्रेंट प्रूव कर दूंगा, इसको इसके। वैसे हमारा कॉन्ग्रेंट प्रूव हो नहीं रही थी। समझ में आ गया होगा आपको। करने को तो हम इसको सिंपल तरीके से भी कर सकते थे अगर चाहो तो, ठीक है, ये एक प्रॉपर वे है। दूसरा, अगर आपको, अगर आपके माइंड में आए तो देखो इस Triangle और इस Triangle के अंदर angle O angle O vertically opposite हो जाते, ये हमें इक्वल गिवन है, ये साइड ये साइड इक्वल गिवन है, तो दो साइड और एक एंगल अगर हमारे इक्वल हो जाते तो ये Triangle इसके कॉन्ग्रेंट हो जाती, दोनों के दोनों Triangle. उससे भी हम इन दोनों के एरिया को हम क्या लिख सकते हैं, इक्वल लिख सकते हैं। वो तरीका भी आप फॉलो कर सकते हो, गलत नहीं माना जाएगा, ठीक है। बट कुछ टीचर्स उसको डायरेक्ट मेथड मान के उसको क्रॉस कर देते हैं, इसलिए मैंने उस मेथड से आपको नहीं बताया। तो आप वैसे कर सकते हो, मैं दोबारा बता देता हूं, इस Triangle और इस Triangle को, इस पूरी Triangle और इस पूरी Triangle के अंदर ओ एंगल ओ के इक्वल, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये और ये इक्वल गिवन है, ये साइड और ये साइड गिवन है, तो टू साइड्स ऑफ Triangle और एक एंगल इक्वल हो गया तो दोनों ट्रायंगल्स क्या होगी, कॉन्ग्रेंट, उससे भी एरिया इक्वल कर दो, हो जाएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं अपने सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट के अंदर हमने क्या प्रूव करना है, area of DCB, DCB equal prove करना है एसीबी के। तो यहां पे देखो हमने क्या करना है, देखो area of DCB equal prove करना है एरिया ऑफ एसीबी के। अभी मैंने क्या प्रूव किया है, area of DOC equal to area of AOB, proved है।
मुझे चाहिए डीसीबी का, डीसीबी अगर मैं इसके अंदर से बीओसी, बीओसी इस वाले एरिया को घटा दूं, देखो ध्यान से, डीसीबी, डीसीबी के अंदर से, इसके अंदर से ये है हमारे पास डीओसी, डीओसी इसके अंदर मुझे ऐड करना पड़ेगा, सॉरी सब्ट्रैक्ट नहीं करना है। यहाँ पे देखो मुझे डीसीबी चाहिए, डीसीबी पूरी कंप्लीट Triangle का एरिया चाहिए, मेरे पास है डीओसी, तो इसमें अगर मैं ये एरिया ऐड कर दूं तो मुझे पूरी Triangle का एरिया मिल जाएगा। यहाँ पे मुझे ये गिवन है, ये है राइट हैंड साइड पे, तो इसके अंदर भी ये एरिया ऐड कर दूंगा तो इस Triangle का मिल जाएगा। तो सिंपली बस क्या करना है, add area BOC on both side, दोनों तरफ क्या कर दूं, बीओसी को ऐड कर दो बस। एरिया ऑफ डीओसी प्लस में area of BOC equal to area of AOB plus में एरिया ऑफ बीओसी, दोनों में बीओसी ऐड कर दिया, मतलब लेफ्ट हैंड साइड भी वही वैल्यू ऐड कर दी, राइट हैंड साइड भी, तो दोनों को ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, area of DCB is equal to area of ACB, hence proved. ये भी आ गया होगा आपको समझ में। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड पार्ट की। थर्ड पार्ट के अंदर मुझे क्या करना है, डीए पैरेलल टू सीबी और एबीसीडी पैरेललोग्राम प्रूव करना है। तो यहां पे देख लेते हैं, Triangle डीएमसी कॉन्ग्रेंट प्रूव की थी Triangle बीएनए के, डीएमसी, डीएमसी इसको मैंने बीएनए के कॉन्ग्रेंट अभी अभी प्रूव किया था फर्स्ट पार्ट के अंदर। तो यहाँ पे angle DCM is equal to angle BAN हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? ये वाला एंगल इसके एंगल में के इक्वल लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता हूँ बाय सीपीसीटी। देखो ध्यान से, ये Triangle और ये Triangle कॉन्ग्रेंट थी, तो इसका ये एंगल और ये एंगल क्या लिख दिया बाय सीपीसीटी इक्वल। अब ये दोनों एंगल्स अगर हमारे इक्वल है, ये और ये, तो ये वैसे कौन से एंगल होते हैं हमारे, अल्टरनेट एंगल होते हैं। और ये अल्टरनेट एंगल कब होंगे हमारे, जब हमारा डीए और बीसी क्या होंगी, पैरेलल। तो ये क्या है, these are alternate angle, so DA क्या है, पैरेलल टू सीबी, और डीए पैरेलल टू सीबी है तो यहां पे क्या हो जाएगा, A B C D is a parallelogram. समझ में आई बात? ये एंगल और ये एंगल इक्वल अल्टरनेट तभी होंगे जब हमारी ये लाइन और ये लाइन क्या होंगी, एक दूसरे के पैरेलल होंगी। I hope आपको समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। तो ए बी सी डी क्या होगी हमारी, एक पैरेललोग्राम प्रूव होगी। कोई भी दिक्कत आपको लगे तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you students for watching this video, thanks.